पिंजरे के पंछी। जलालपुर गांव में सोनू और मोनू नाम के दो व्यक्ति रहते थे। सोनू खेती पर निर्भर था तो मोनू व्यापार पर। एक बार मोनू व्यापार में घाटा हो जाने के कारण दिवाला हो गया। उसकी सारी पूंजी खत्म हो गई। वह मदद के लिए अपने मित्र सोनू के पास पहुंचा। उसने अपने मित्र सोनू को कृष्ण सुदामा की आदर्श मैत्री की दुहाई दी। सोनू ने मोनू को अपना एक खेत दे दिया। जब मोनू ने उस खेत को जोतवाया, तब खेत के एक कोने से उसे स्वर्ण भूषणों से भरा एक कलश मिला। मोनू तत्काल कलश लौटाने के लिए सोनू के घर चला गया। सोनू ने कहा कि क्योंकि उसे वह खेत दे चुका है, इसीलिए उसमें से निकलने वाले हर सामग्री पर अब मोनू का ही हक है। दोनों ने कलश मैं नहीं, तुम ही रख लो, कहकर एक दूसरे को दे देना चाहा। गांव के लोगों ने जलालपुर गांव के बहादुरपुर में रहने वाले सरपंच रामलाल के पास मामला ले जाने को कहा। सरपंच के पास जाने पर सोनू ने एकांत में उसे बताया कि उसका मित्र मोनू स्वाभिमानी है। खेत के अलावा आर्थिक मदद वह उससे लेता नहीं, इसीलिए उसकी मदद करने के ध्येय से उसने अपनी पत्नी सुशीला और बेटी संगीता के कुछ स्वर्ण भूषण पिछली रात उस खेत में गाड़ कर रख दिए थे। सोनू की बातों से प्रभावित होकर रामलाल ने कहा कि वह कलश अब मोनू ही रखे और दुनिया भर के अच्छे फल फूल लाकर उस खेत में उगाए। बचे धन को व्यापार में लगाकर अपने पर्याप्त अनुभव से लाभ उठाए। रामलाल की अनुमति से सोनू और मोनू का आशीर्वाद लेकर मोनू का पुत्र सूर्या ने कुछ स्वर्णभूषण लेकर दुनिया भर के अच्छे फल फूल के वृक्ष को खेत में लगाने का निश्चय किया। जब सूर्य शहर जा रहा था, तब मार्ग में उसने एक बहेलिये को अनेक अच्छे अच्छे पक्षी कई पिंजरों में ले जाते हुए देखा। सूर्या ने बहेलिये से कहा कि वह उसके सभी स्वर्ण भूषण ले ले और अपने पिंजरे के पंछियों को उसे सौंप दे। बहेलिये ने खुशी खुशी सूर्या के स्वर्णभूषण लेकर अपने सातों पिंजरे उसे सौंप दी। सूर्या ने सभी रंग बिरंगे पक्षियों को पिंजरे खोल खोल कर स्वतंत्र कर दिया। फिर थका होने के कारण वह सो गया। सोकर उठने के बाद वह शहर चला गया और वहाँ एक सेठ के यहाँ नौकरी करने लगा। लगभग डेढ़ दो वर्ष तक सूर्या ने शहर में खूब परिश्रम किया।
कुछ अच्छी धनराशि एकत्र हो जाने के बाद जब वह अपने गांव पहुंचा, तब उसके घर में उसके पिता और सोनू बैठकर बातें कर रहे थे। सूर्या को देखते ही मोनू ने उसे हाथों हाथ लिया और बताया कि जाने कहाँ कहाँ से ढेर सारे पक्षी आकर उसके द्वारा तैयार किए गए खेत में दुनिया भर के फल फूलों के बीज डाल गई, जिससे उस क्षेत्र को मनोरम वाटिका कहा जाने लगा है। यह सब सुनकर सूर्या ने कहा, यह सारा चमत्कार उन्हीं पिंजरों के देव पक्षियों का है। जरूर वह देवलोक से आए पक्षी थे, जिन्हें आज़ाद करके मैंने पुण्य कमाया और वृक्षारोपण में उनका सहयोग भी संभव हो सका। मेरी मेहनत की कमाई भी मेरे पास है, जिस पर आपका पहला अधिकार है। इससे सुनकर सोनू और मोनू दोनों खुश हुए। दूसरे दिन मोनू अपने बेटे को लेकर सोनू के घर गया और मोनू ने कहा, सोनू, मैं तुमसे मेरे बेटे के लिए तुम्हारी बेटी संगीता का हाथ मांगने आया हूँ। इसमें तुम्हारी राय क्या है? इससे सुनकर सोनू खुशी से फूला न समाया। इतने में वहां आए सरपंच रामलाल इनकी बातों सुनकर बोले, अरे वाह, मुझे तो तुम दोनों की खुशी देखकर आश्चर्य होता है। इतना अच्छी दोस्ती है। अब तुम दोनों संबंधी बनने वाले हो, बहुत खुशी की बात है। भगवान सदा तुम दोनों परिवारों को खुशी रखे। यह कहकर वे वहां से चले गए। धन्यवाद।